तो देखिए, ये देखकर आपको लग रहा होगा कि आज मैं आपको भुट्टे सेकना सिखा रही हूँ। ऐसा नहीं है, भुट्टे सभी को सेकने आते हैं, ये तो मैं अपने लिए सेक रही हूँ क्योंकि मैं इसे खाने वाली हूँ। लेकिन भुट्टे की बहुत सी ज़बरदस्त रेसिपी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी super rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थानी ढोकले, जो बहुत टेस्टी बनने वाले हैं और कच्चे भुट्टे से हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। और आप इसे दही के साथ, सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। और मैंने इसे दो तरह से सर्व किया है। अगर काफ़ी लोगों को चटपटा पसंद होता है और काफ़ी को थोड़ा सादा सिंपल, तो मैंने दोनों ही तरीके आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और इनमें से आपको कौन सा तरीका ज़्यादा अच्छा लगा है वो भी मुझे बताइएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्पॉन्जी वाले राजस्थानी ढोकले। तो देखिए, भुट्टे के ढोकले बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं ना चार भुट्टे लिए हैं और यहाँ पर हमें चार भुट्टे नहीं लगने वाले, हम यहाँ पर दो ही लेंगे। लेकिन इसे चेक करेंगे, छील रही हूँ मैं यहाँ पर कि जो भुट्टे के दाने हैं ना एकदम कच्चे होने चाहिए, पके हुए नहीं होने चाहिए। पके हुए होंगे ना तो वो जल्दी से बनेगा नहीं, तैयार नहीं होगी हमारे ढोकले। तो यहाँ पर देखिए जो भुट्टा है ना एकदम कच्चा लग रहा है, इसके दाने भी एकदम कच्चे कच्चे हैं। तो यहाँ पर सारे इसके छिलके हटा लीजिए और जिसमें आपको रेशे से दिख रहे हैं ना ये भी हटा दीजिएगा बहुत आराम से। देखिए मैंने यहाँ पर इसके, इसके छिलके हटा दिए हैं, ये देखिए। और इस तरह से मैं क्या करूँगी, सारे जो भुट्टे हैं ना उनके छिलके हटा दूँगी। तो मैं दो का इस्तेमाल करूँगी, मैं आपको बता रही हूँ इस बात। ये देखिए, ये वाला जो भुट्टा है ना ये भी अच्छा निकला है। अब यहाँ पर देखिए, इसके दाने निकालने के लिए एक वाला तरीका ये है कि आप इसे हाथों से इस तरह से निकाल सकते हैं, बहुत आराम से ये निकल जाते हैं। देखिए कच्चे हुए हैं फिर भी निकल जाते हैं आराम से, देखिए। लेकिन यहाँ पर ऐसा क्या होता है, थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है, हमें समय लग जाता है, इसे इतना टाइम होता नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसे ईजी करेंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला तरीका मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। अब देखिए इसके दाने भी दिखा देती हूँ मैं आपको, एकदम कच्चे दाने। देखिए जब मैं आप इस तरह से नाखून से तोड़ रही हूँ ना तो इसमें दूध सा निकल रहा है, एकदम पानी पानी से। देखिए इतने ये सॉफ्ट हैं। तो ऐसे आपको मक्के यानी कि भुट्टे लेने हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने नाइफ लिया है और बीच से कट कर दूंगी और यहाँ पर नाइफ से आप इसे इस तरह से कट कीजिए तो दाने है ना बहुत आराम से निकल आएंगे। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे हाथों से हम निकाल रहे थे ना पहले तो बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था, और आप इस तरह से निकालेंगे तो बहुत सारे दाने आराम से निकल जाएंगे। ये देखिए, तो नाइफ से अच्छे से कट हो जाते हैं। जब ये कच्चा होता है ना एकदम भुट्टा तो आराम से कट जाते हैं। ये देखिए, और हाथों से इस तरह से निकाल लीजिए। ये तो यहाँ पर मैं दो भुट्टों के दाने लेने वाली हूँ। ये देखिए कितने आराम से भुट्टे के दाने निकल गए हैं ना। तो यहाँ पर दोनों तरीके आप लोगों के साथ शेयर कर दिए, जो आपको बेस्ट लगे आप वो कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं मैंने जो है ना दाने सारे निकाल लिए हैं दो भुट्टों के और इस तरह से प्लेट में रख लिए। और जो इनके रेशे वगैरह थे अच्छे से छांट दीजिएगा, यानी कि हटा दीजिएगा। अब इसे मेजर करेंगे तो यहाँ पर मैं मेजरिंग कप ले रही हूँ, आप कोई भी कटोरी सेट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर एक कप भरकर हमें मक्का चाहिए।
ये देखिए मैंने इसमें भर लिया है और ये जो बचा हुआ मक्का है हम उसका क्या करेंगे, पकौड़े वगैरह बना लेंगे। तो मैं इसे पकौड़े में इस्तेमाल करने वाली हूँ, तो इसे उठाकर साइड में रख देती हूँ। अब यहाँ पर देखिए एक कप लिया है, आप किसी भी कटोरी से ले लीजिएगा। अब यहाँ मैं मिक्सी का जार ले रही हूँ, तो मैंने छोटा वाला मिक्सी का जार लिया है और उसमें हम ये मक्के डालेंगे, थोड़े से हम बचाएंगे, जैसे कि चौथाई कप जितना हम मक्का इसमें बचा लेंगे। अब यहाँ पर कुछ रेशे से मुझे दिख रहे हैं तो मैं क्या करूँ, इन्हें भी थोड़ा सा हटा लेती हूँ। अब यहाँ इसमें हम डालने वाले हैं अदरक। तो यहाँ पर मैंने दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया, उसे छील लिया और इस तरह से कट करके डाल दिया। एक हरी मिर्च डाली है, बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है ये। अब यहाँ पर देखिए चौथाई कप मैंने यहाँ पर दही लिया है और ये घर का दही यानी कि खट्टा नहीं है, बिल्कुल ही फ्रेश दही है। तो यहाँ पर मानकर चलिए चार चम्मच मैंने इसमें डाला है। अब इसे आपको पीसना है, पानी बिल्कुल नहीं डालना है। अब यहाँ देखिए मैंने इसे दरदरा सा पीसा है, बहुत ज़्यादा पेस्ट मत बनाइएगा, एकदम थोड़ा दरदरा रखिएगा। ऐसा हमें इसे बनाकर तैयार करना है। तो चलिए इसे उठाकर साइड में रख देते हैं और अब क्या करेंगे, आटा लगाएंगे ढोकलों के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी परात रखी है। तो देखिए इस परात में हम डाल रहे हैं दो कप गेहूं का आटा। ये सादा वाला आटा जिसे चपाती बनाते हैं ना, वही वाला आटा लिया है मैंने, नॉर्मल सा। अब यहाँ पर इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच दरदरी पिसी हुई सौंफ, दो चुटकी जितना मैंने यहाँ पर लिया है चिली फ्लेक्स, और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच कुटा हुआ खड़ा धनिया और एक चुटकी यहाँ पर डालेंगे अजवाइन। थोड़ा सा इस तरह से रफ करके डाल दीजिएगा। और यहाँ पर अब डालेंगे हम आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा और दो चम्मच यहाँ पर मैं डाल रही हूँ सफ़ेद तिल, जो बहुत अच्छे लगते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने चौथाई चम्मच लिया है बेकिंग सोडा, जो खाने वाला मीठा सोडा आता है ना, वो लिया है मैंने। इससे क्या होगा ना, हमारे ढोकले अच्छे से फूलेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ी सी यहाँ पर हींग भी डाली है और जो भुट्टे हमने रखे थे, भुट्टे के दाने बचाकर वो इसमें डाल देते हैं। और यहाँ पर मैंने लाल वाली मिर्च ली, उसे इस तरह से कट करके डाला है ताकि दिखने में भी सुंदर लगे और टेस्ट भी अच्छा आए। अब यहाँ पर डालेंगे हरा धनिया। आप यहाँ पर प्याज लहसुन जो भी खाते हो डाल सकते हैं और इसे टेस्टी बनाने के लिए। अब यहाँ पर एक टेबल स्पून भरकर मैंने देसी घी डाल दिया है और जो हमने मक्के का पेस्ट बनाया था इससे इस तरह से देखिए वो इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सारा पेस्ट है ना इसमें डाल दीजिएगा। जैसा कि मैंने कहा आप यहाँ पर लहसुन और प्याज भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। यहाँ पर मैंने सारा इसमें डाल दिया है। अब देखिए इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी आपको पानी की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, आप पहले इसे मिला लीजिए बढ़िया से। तो यहाँ मैंने देखिए अच्छे से इसे मिक्स कर रही हूँ। अब यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसे तो मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसे पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ मिक्सी के जार में है ना मैंने पानी डाला है देखिए, और ताकि जो बैटर है अच्छे से आ जाए तो थोड़ा थोड़ा पानी करके ही हम इसमें डालेंगे, एक साथ मत डालिएगा वरना क्या होगा ना पतला हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी करती हूँ और जैसे आप रोटी बनाते हैं वैसा आपको आटा लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने रोटियों जैसा आटा लगाया है। अब क्या करेंगे, इसे ढककर हम रखेंगे। यहाँ देखिए भुट्टा तोड़कर दिखा रही हूँ आपको, दाने अच्छे से ये सॉफ्ट है बिल्कुल, तो ऐसे आपको दाने चाहिए होंगे। अब दस मिनट के लिए इसे रेस्ट पर रखेंगे ताकि आटा जो है ना अच्छे से फूल जाए। अब यहाँ पर देखिए दस मिनट हो चुकी है।
और अब आपको क्या करना है, देखिए आटा थोड़ा सा सेट हो गया है तो इसे मसलना नहीं है हमें, हम बस क्या करेंगे अब इसके ढोकले बनाएंगे। तो यहाँ पर हाथों पर थोड़ा सा मैंने घी लगाया है, घी या ऑयल कुछ भी लगा लीजिएगा ताकि जो ढोकले का जो ये है ना बैटर आपके हाथों पे चिपके ना। तो गोल गोल करिए इस तरह से, एक पेड़ा बना लीजिए और थोड़ा सा इसे दबा कर यानी कि फ्लैट कीजिएगा थोड़ा सा, और बीच में है ना एक हॉल बना दीजिए। ये देखिए हमारे ढोकले बन गए ना, ऐसे आपको ढोकले बनाने। तो चलिए एक और बनाकर दिखा देती हूँ। इसी तरह से आपको थोड़ा सा पोर्शन लेना है और एक पेड़ा बनाना है और हाथों के बीच में इस तरह से रखकर इसे थोड़ा सा फ्लैट कर देना है और बीच में हॉल बना देना है। इससे क्या होता है ना, ये अच्छे से स्टीम होते, होते हैं, ये अच्छे से पक जाते हैं। तो इस तरह से मैं क्या करूँगी, सारे ढोकले बना लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ देखिए जो ढोकले ना मैंने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं देखिए, और ढोकले देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना। तो आप चाहे तो इसे इडली मेकर में बना सकते हैं, स्टीम कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसे कढ़ाई में स्टीम करने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक बड़ी सी छन्नी इस तरह से ली है, उस पर ऑयल लगा दिया है ताकि जो ढोकले ना वो चिपके ना। अब यहाँ पर ढोकले इसमें रख देते हैं, तो थोड़ा सा इसमें गैप रख लीजिएगा ताकि जो है ना चिप यानी कि फूले तो इन्हें जगह मिले। यहाँ पर मैंने सारे ढोकले इसमें रख दिए हैं। अब यहाँ पर गैस पर मैंने कढ़ाई रखी है, उसमें दो से तीन गिलास पानी डाला है और पानी में अच्छा उबाल आ जाए ना तभी आपको ढोकले की प्लेट को इस पर रखना है। ये देखिए, तो यहाँ पर मैं इसे ढक देती हूँ और बीस मिनट के लिए इसे पकाएंगे। गैस को फुल रखेंगे, स्लो मत कीजिएगा, और बीस मिनट के बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। अब यहाँ देखिए जो हमारे ढोकले थे ना उन्हें पकते हुए बीस मिनट हो चुकी है। तो मैं इसे ढक्कन को हटा लेती हूँ और ढोकले देख लीजिए आप कितने बढ़िया लग रहे हैं। और देखिए इनमें जो गैप हमने रखा था ना वो पूरा कवर हो गया है, अच्छे से फूल गए हैं ये। अब इसे चेक कैसे करेंगे, तो यहाँ पर एक भुट्टे का दाना निकाल लीजिए इस तरह से और इसे तोड़ कर देखिए। ये देखिए आराम से टूट रहा है, बहुत अच्छे से टूट रहा है। देखिए तो ये अच्छे से पक चुके हैं। अगर आपको लगे ना भुट्टे के दाने कड़क है, नहीं बने, तो आप इसे पाँच मिनट के लिए स्टीम और कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये तो अच्छे से बन चुके हैं देखिए। तो मैं क्या करती हूँ, उन्हें निकाल लेती हूँ कढ़ाई से बाहर। अब यहाँ पर देखिए मैंने इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है क्योंकि इसे गर्मा गर्मी हम सर्व करेंगे। और इसका स्पॉन्ज देख लीजिए आप कितना बढ़िया लग रहा है, बहुत अच्छे बनकर तैयार होते हैं देखिए, और खाने में इतने गजब लगते हैं। तो चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो ये तरीका उन लोगों के लिए है जो बहुत ज़्यादा ऑयल वगैरह नहीं खाते हैं, और दूसरा तरीका मैं और आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जो मेरी तरह बहुत ज़्यादा चटपटा खाते हैं। ये देखिए आप क्या करिए, गर्मा गर्म ढोकलों पर घी लगाइए और रायते के साथ या चटनी के साथ या सॉस के साथ एंजॉय कीजिए। तो आप इसे कढ़ी के साथ भी खा सकते हैं और कढ़ी के साथ, दाल के साथ इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी, आप वो भी देख सकते हैं। और ये जो भुट्टे की रेसिपी है ना बहुत गजब की है, यूनिक है। ये तोड़कर भी दिखा देती हूँ मैं आपको। देखिए अंदर से देखिए इसके स्पॉन्ज बहुत गजब है, बहुत अच्छी जाली है इसमें। जब आप इसे खाएंगे ना बहुत गजब लगने वाला है। तो यहाँ पर देखिए ये तरीका तो हो गया आपको सादा वाला। अब जो चटपटा खाने वाले हैं उनके लिए एक और तरीका है। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है। अब ऑयल में हम डाल रहे हैं थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ी सी यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और थोड़े से यहाँ पर तिल डाल रही हूँ।
और यहाँ पर हम डालेंगे हरा धनिया, थोड़ा सा नमक डालेंगे, एक तड़का लगाएंगे हमारे ढोकलों को। तो अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। गैस को यहाँ पर स्लो कर रखा है मैंने। अब इसमें हम रखेंगे हमारे ढोकले ताकि थोड़े से क्रिस्पी हो जाए, थोड़े से चटपटे हो जाए। तो जितने आपकी कढ़ाई में आते हैं ना, आप उतने डाल दीजिएगा इस तरह से देखिए। और गैस को यहाँ पर मैंने मीडियम कर लिया है अब। और ये देखिए हम इसे पलट लेते हैं इस तरह से, ताकि अच्छे से ना मसाला जो सारा इनकी तरफ लग जाए और ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो यहाँ पर जगह हो रही है तो मैं और इसमें ढोकला डाल देती हूँ इस तरह से देखिए। और फिर से इसे इसे पकाने के पाँच छः मिनट लगेगी आपको, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। थोड़े क्रिस्पी करेंगे ना तो बहुत गजब लगेंगे ये देखिए। तो अलट पलट कर रही हूँ बार बार मैं इसे। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी जगह है तो मैं क्या कर रही हूँ और ढोकले इसमें डाल देती हूँ ताकि अच्छे से है ना ये सारे ढोकले पक जाएँ। तो यहाँ पर मैंने एक ढोकला और डाल दिया इसमें। और कलर देखिए कितना बढ़िया आ गया है, क्रिस्पी हो गए हैं ये बहुत अच्छे, एकदम चटपटा लगेगा। एक बार इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। यहाँ देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कितना बढ़िया लग रहा है। तो यहाँ पर देखिए सारे ढोकलों का हमें ऐसे ही थोड़ा फ्राई सा कर लेना है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं इसे भी हम। ये इस तरह से भी बहुत गजब लगते हैं। तो दो तरीके मैंने आप लोगों के साथ शेयर करे हैं, आपको कौन सा तरीका अच्छा लगा है ये भी ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियां कैसे लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये देखिए इसे भी तोड़कर दिखा देती हूँ मैं आपको।